नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel में। दोस्तों, मैं आप लोगों को एनसीईआरटी बुक क्लास ट्वेल्थ समाजशास्त्र चैप्टर चार ग्रामीण समाज में विकास एवं परिवर्तन पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। प्रश्न नंबर एक, नीचे लिखे गद्यांश को पढ़ें तथा प्रश्नों के उत्तर दें। अघन विगा के मजदूरों की कठिन कार्य दशा मालिकों के एक वर्ग के रूप में आर्थिक शक्ति तथा प्रबल जाति के सदस्य के रूप में अपरिमित शक्ति के संयुक्त प्रभाव का परिणाम थी। मालिकों की सामाजिक शक्ति तथा शक्ति का एक महत्वपूर्ण पक्ष राज्य में विभिन्न अंगों का अपने हितों के पक्ष में करवा करवा सकने की क्षमता थी। इस प्रकार प्रबल तथा निम्न वर्ग के मध्य खा खाई को चौड़ा करने में राजनीतिक कारकों का निर्णयात्मक योगदान रहा है। नंबर एक, मालिक राज्य की शक्ति को अपने हितों के लिए कैसे प्रयोग कर सकें, इस बारे में आप क्या सोचते हैं? नंबर दो, मजदूरों की कार्य दशा कठिन क्यों थी? उत्तर नंबर एक एक प्रबल जाति के होने के कारण मालिक लोग राजनीतिक, आर्थिक तथा सामाजिक रूप से बेहद शक्तिशाली थे। शक्ति संपन्न होने के कारण वह अपने निहित स्वार्थी की पूर्ति हेतु राज्य की शक्तियों का प्रयोग करते थे। वह अपने लाभ के लिए बड़ी ही कुशलता से राज्य की विभिन्न संस्थाओं का उपयोग करते थे। नंबर दो, श्रमिक बड़ी ही बड़ी ही विषम परिस्थितियों में काम करते थे। दलित होने के कारण वह अपने भूमि नहीं खरीद सकते थे। उन्हें सम, उन्हें प्रभुत्व संपन्न जातियों के खेतों में श्रमिक के तौर पर काम करने के लिए मजबूर किया जाता था। प्रश्न नंबर दो, भूमिहीन कृषि मजदूरों तथा प्रवासन करने वाले मजदूरों के हितों की रक्षा करने के लिए आपके अनुसार सरकार ने क्या उपाय किए हैं अथवा क्या किए जाने चाहिए? उत्तर, भूमिहीनों के संरक्षण के लिए उपाय। विविध विविध रूपों में बंधुआ मजदूरी की समाप्ति। उत्तर प्रदेश तथा बिहार में बंधुआ मजदूरी की प्रथा, गुजरात में हेलपति तथा कर्नाटक में जोता व्यवस्था की भारत सरकार द्वारा कानूनी रूप से समाप्ति। जमींदारी व्यवस्था का उन्मूलन। किसानों तथा राज्यों में बीघा जमींदार बिचौलिए बिचौलिए थे। सरकार ने बड़े ही शक्तिशाली तथा गहन रूप से अधिनियम को पारित कर इस व्यवस्था को खत्म कर दिया। पट्टेदारी समाप्ति तथा नियम निम्न अधिनियम, इन कानून ने बटाईदारी व्यवस्था को हतोत्साहित किया। पश्चिम बंगाल तथा केरल जहाँ की साम्यवादी सरकारें थी, वहाँ पट्टेदारों को जमीन पर अधिकार किए गए। भूमि हदबंदी अधिनियम का प्रावधान। इस अधिनियम के अनुसार भूस्वामी स्वामियों के द्वारा रखी जाने वाले ज़मीन की अधिकतम सीमा तय कर दी गई। अतिरिक्त भूमि की पहचान कर उसे भूमिहीनों के बीच वितरित करने की ज़िम्मेदारी राज्य सरकारों पर दी गई। विनोबा भावे की भूदान योजना ने इन कानून के क्रियान्वयन में मदद की, किंतु इस अधिनियम में बहुत सारी त्रुटियाँ भी हैं जिनका कि निराकरण होना चाहिए। भूमिहीन श्रमिकों की दशाओं को सुधारने के लिए समुचित प्रयास किए जाने चाहिए तथा इस पूरे क्षेत्र को संगठित किया जाना चाहिए। गाँवों की आर्थिक अवस्था को राज्यों के द्वारा सुधारा जाना चाहिए। गाँवों को संबंध शेष जगत से अच्छी तरह से होना चाहिए। गाँवों में रोज़गार के अवसरों का सृजन किया जाना चाहिए। शिक्षा एवं स्वास्थ्य सुविधाओं के साथ साथ गाँवों में मनोरंजन की सुविधा भी प्रदान की जानी चाहिए ताकि श्रमिकों में पलायन की प्रवृत्ति पर रोक लग सके। इसके लिए मनरेगा एक अच्छी पहल है। भूमि की चकबंदी भूस्वामी किसानों को बिखरी हुए अथवा भूमि के छोटे छोटे टुकड़ों के बजाय एक या दो भूमि या भूमि का बड़ा आकार वाला भाग दिया जाना चाहिए। इसे स्वैच्छिक अथवा अनिवार्य किसी भी रूप में आकारवनित किया जाना चाहिए। इसमें, इससे किसानों की कार्य क्षमता में काफ़ी वृद्धि होगी। प्रश्न नंबर तीन, कृषि मजदूरों की स्थिति तथा उनकी सामाजिक आर्थिक ऊर्ध्वगामी गतिशीलता के अभाव के बीच एक सीधा संबंध है। इसमें से कुछ के नाम बताइए। उत्तर, भारतीय ग्रामीण समाज पूरी तरह से कृषि पर आधारित है। यह उनकी आजीविका का एकमात्र साधन है। दुर्भाग्यवश भूमि का वितरण सामान्य तथा संगठित रूप से ग्रामीण समाज के भूमिहीनों के बीच नहीं किया गया। भारतीय राष्ट्रीय, भारतीय ग्रामीण समाज के नाते नाते रिश्तेदारी की प्रथा प्रचलित है। कानून के मुताबिक महिलाओं को परिवार की संपत्ति पर समान रूप से अधिकार है, लेकिन व्यवहारिक रूप से कागजों पर ही सीमित है। पुरुषों के प्रभुत्व के कारण उन्हें उन्हें इन अधिकार से वंचित कर दिया गया है। ग्रामीण क्षेत्रों के अधिकांश लोग भूमिहीन हैं तथा वह अपनी आजीविका के लिए कृषि श्रमिक बन जाते हैं। उन्हें निर्धारित न्यूनतम मजदूरी से कम मजदूरी मिलती है। उनका रोज़गार सुरक्षित नहीं होता। उन्हें नियमित रूप से काम भी नहीं मिलते। अधिका, अधिकांश कृषि श्रमिक दैनिक मजदूरी पर काम करते हैं। पट्टेदारों को भी, पट्टेदारों को भी अधिक आमदनी नहीं होती, क्योंकि उन्हें अपने उत्पादन का एक बड़ा हिस्सा भूस्वामी को देना पड़ता है। भू, भूमि का स्वामित्व ही किसानों की सामाजिक आर्थिक गतिशीलता का निर्धारक है। अतः एवं ग्रामीण समाज को एक वर्ग संरचना के रूप में जाति व्यवस्था के आधार पर देखा जा सकता है। यद्यपि यह हमेशा सत्य नहीं होता। उदाहरण के तौर पर ग्रामीण समाज के समाज में ब्राह्मण एक प्रभु संपन्न जाति है, किंतु यह प्रभुत्व भूस्वामी नहीं है। इसलिए यह ग्रामीण समाज का अंग तो है, किंतु कृषि संरचना से बाहर है। प्रश्न नंबर चार, वह कौन से कारक हैं जिन्होंने कुछ समूहों को नव धनाढ्य उद्यमी तथा प्रबल वर्ग के रूप में परिवर्तित को संभव किया है? क्या आप अपने राज्य में इस परिवर्तन के उदाहरण के बारे में सोच सकते हैं? उत्तर, निम्नलिखित कारकों ने कुछ समूहों को नव धनाढ्य उद्यमी तथा प्रबल वर्ग के रूप में परिवर्तन को संभव किया। नंबर एक, नई तकनीक। नंबर दो, यातायात के साधन। नंबर तीन, नए क्षेत्र, नए नए क्षेत्रों में निवेश की सुविधा। नंबर चार, शिक्षा। नंबर पाँच, विकसित क्षेत्रों की तरफ़ पलायन। नंबर छः, राजनीतिक गतिशीलता। नंबर सात, बाह्य अर्थव्यवस्था से जुड़ाव। नंबर आठ, मिश्रित अर्थव्यवस्था। हाँ, मैं अपने राज्य में इस प्रकार के परिवर्तन के बारे में सोच सकता हूँ। उपरोक्त कारकों के साथ किसी भी राज्य या कोई भी समूह उद्यमी तथा प्रबल वर्ग में परिवर्तित हो सकता है। प्रश्न नंबर पाँच, हिंदी तथा क्षेत्रीय भाषाओं की फ़िल्में अक्सर ग्रामीण परिवेश में होती है। ग्रामीण भारत पर आधारित किसी फ़िल्म के बारे में सोचिए तथा उनमें दर्शाए गए कृषक समाज और संस्कृति का वर्णन कीजिए। उसमें दिखाए गए संस्कृति वास्तव वास्तविक कितने हैं? क्या आपने हाल में ग्रामीण क्षेत्र पर आधारित फ़िल्म देखी है? यदि नहीं तो आप इसकी व्याख्या किस प्रकार करेंगे? उत्तर स्वयं करें। प्रश्न नंबर छः, अपने पड़ोस में किसी निर्माण स्थल, ईंट के भट्ठे या किसी अन्य स्थान पर जाएँ जहाँ आपको प्रवासी मजदूरों के मिलने की संभावना हो पता हो। पता लगाइए कि वह मजदूर कहाँ से आए हैं, उनके गाँव से उनकी भर्ती किस प्रकार की गई, उनका मुकादम कौन है। अगर वह ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो गाँव में उनके जीवन के बारे में पता लगाइए और उन्हें काम ढूँढने के लिए प्रवासन करके बाहर क्यों जाना पड़ा। उत्तर स्वयं करें। प्रश्न नंबर सात, अपने स्थानीय फल विक्रेता के पास जाएँ और उनसे पूछें कि वह फल जो वह बेचता है वहाँ से आते हैं और उनका मूल्य क्या है। पता लगाइए कि भारत के बाहर से फलों के आयात, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया से सेब के बाद स्थानीय उत्पादन उत्पाद के मूल्यों का क्या हुआ। क्या कोई ऐसा आयातित फल है जो भारतीय फलों से सस्ता है? उत्तर स्वयं करें। प्रश्न नंबर आठ, ग्रामीण भारत में पर्यावरण स्थिति के विषय में जानकारी एकत्र कर एक रिपोर्ट लिखें। उदाहरण के लिए विषय कीटनाशक घटना जल स्तर, तटीय क्षेत्रों में झींगे की खेती का प्रभाव, भूमि का लवणीकरण तथा नहर सिंचित क्षेत्र में क्षेत्रों में पानी को जमाव, जैविक विविधता का हास्य। उत्तर स्वयं करें। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग.